तो कर्क राशि के स्वास्थ्य की बात कीजिए तो ज्यादा गंभीर परिस्थिति को देखने को नहीं मिलते, परंतु सप्तम भाव में शनि होने के कारण सातवीं दृष्टि लगन पर मानसिक स्थितियों से आप विचलित देखे जा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपनी मानसिक स्थितियों पर नियंत्रण रखना होगा। तो ये स्थिति कहीं ना कहीं आपके शरीर को भी नुकसान पहुंचाएगी। आप जितना मानसिक रूप से डिस्टर्ब होंगे उसका प्रभाव आपके शरीर पर पड़ेगा। बात करते हैं दोस्तों व्यापार की स्थिति की। देखिए व्यापार जो है आपका, उस उद्योग में आपको किसी बड़े इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के खराब होने की संभावना बनती है, तो उस पर आपको खर्च ज्यादा करना पड़ सकता है, इसलिए आप मेंटेनेंस रखिएगा और खराब होने से उनको बचाइएगा। आपका यहाँ पर बड़ा धन खर्च होने से बच सकता है। ये घर पर भी देखने को मिल सकता है, व्यापार में भी देखने को मिल सकता है। आप जितना उसका ध्यान रखेंगे उतना आप बड़े धन के खर्च से बचेंगे। व्यापार में थोड़ी ही अस्थिरता देखी जाती है, कहीं ना कहीं या आप डिस्टर्ब आपके रहने की संभावनाएं भी बनती हैं। पारिवारिक रिश्तों की अगर बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी शब्द का प्रयोग करना है तो आप उस शब्द का प्रयोग सोच समझ के कीजिएगा, खासकर अपने वैवाहिक जीवन में, क्योंकि आज आपके मुख से निकले हुए जो गलत शब्द हैं कल वो आपको बड़ी ज्यादा समस्या में ले जा सकते हैं। तो पारिवारिक रिश्तों में भी आपको इस चीज का ध्यान रखना होगा। विद्यार्थियों की दोस्तों अगर बात की जाए, देखिए विद्यार्थियों का जो इस महीने में प्रदर्शन इस हफ्ते में अच्छा हो सकता है और अच्छे होने की पूरी पूरी उम्मीदें भी हैं। जो विद्यार्थी विदेश जाकर अपनी पढ़ाई का सपना पूरा करना चाहते थे, अच्छी जगह पे आप पढ़ाई करना चाहते थे, तो वहां पर आपको अब आपका वो सपना पूरा हो सकता है। इस हफ्ते में कुछ अच्छे आपको ऑप्शन मिल सकते हैं। जॉब की दोस्तों अगर बात की जाए, आप अपनी इच्छा से या आपके बॉस की इच्छा से इस हफ्ते में आपका स्थान बदलने की संभावनाएं है, अर्थात जॉब में प्रमोशन भी हो सकता है कि आपको स्थान परिवर्तन करना पड़ सकता है इस हफ्ते में। सावधानी रखिएगा, जीवन अच्छा रहेगा, परमात्मा की शरण में रहिएगा। उपाय की बात की जाए तो प्रतिदिन गंगा जल पानी में डालकर स्नान कीजिएगा। खाली बाल्टी में पहले गंगा जल डालिएगा, फिर ऊपर से पानी भरकर उससे स्नान कीजिएगा और हर हर गंगे माँ का ध्यान करते हुए स्नान कीजिएगा। ये हफ्ता आपके लिए अच्छा जाएगा। नए साल के आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखिए भाई, सिंह राशि वालों के स्वास्थ्य की अगर बात की जाए, ये हफ्ता आप लोगों के लिए गंभीर स्थितियों का तो नहीं है, परंतु स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत रहना होगा।
कोई बड़ी नई समस्या स्वास्थ्य के प्रति आ सकती है। यहाँ पर आप अपने लिए उन फलों को खाने का प्रयास कीजिएगा जो आपके स्वास्थ्य के हित में हो। अनहित में फास्ट फ़ूड से दूरी बनाइएगा, स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। योगाभ्यास, प्राणायाम, इन पर ध्यान दीजिएगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। परंतु माँ के स्वास्थ्य को लेकर आप चिंतित रह सकते हैं और माता का स्वास्थ्य आपको चिंतित कर भी सकता है। घबराने की बात नहीं, माँ भगवती सब ठीक करेगी। भाइयों का आपको सहयोग मिलने की संभावना है। व्यापारिक स्थितियों की बात की जाए तो व्यापार की स्थितियाँ भाई आपके सभी ग्रह तकरीबन आपके फेवर में हैं, तो यहाँ पर आप अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं, अच्छी उन्नति कर सकते हैं, चाहे वो बिजनेस में है चाहे लाभ में है। परंतु इस हफ़्ते के अंत में आपका धन ज्यादा खर्च हो सकता है, अर्थात नए साल के आसपास जैसे प्रारंभ होगा वहाँ पर खर्चों पर थोड़ा नियंत्रण करिएगा, वरना बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। बात की जाए हमारे देश की नींव विद्यार्थियों की, भाई आपका अच्छा प्रदर्शन है, कहीं ना कहीं कुछ विद्यार्थियों को आपके प्रति जो है ईर्ष्या की स्थिति उनके मन में है, तो आपके खिलाफ वो कोई षड्यंत्र रच सकते हैं, आपकी इमेज को धूमिल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बड़ी सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा और उन षड्यंत्रों का पर्दाफाश भी करना होगा, वरना आपका कैरियर जो है वो धूमिल हो सकता है। सावधानी के साथ आगे बढ़िएगा। मां सरस्वती की वंदना विद्यार्थियों के लिए बड़ी उत्तम है। गायत्री मंत्र का उच्चारण सभी के लिए। आपके आसपास यदि किसी भी प्रकार से कुत्ता कोई है तो आप उसको मीठा कोई ऐसी वस्तु मत दीजिएगा, फीका भोजन आप उसको दीजिएगा और भगवान आपका भला करेंगे। यहाँ भी स्थितियाँ आपके लिए अच्छी होंगी, क्योंकि जब आप किसी बेजुबान का पेट भरते हैं तो उसके दिल से आपके प्रति अच्छी दुआ निकलती है। इस भाई कन्या राशि के स्वास्थ्य के बारे में बात करते हैं। 26 दिसंबर से 1 जनवरी के मध्य में व्यापार, स्वास्थ्य, रिश्ते कैसे चलने वाले। स्वास्थ्य की बात की जाए तो यहाँ पर आप बड़े अच्छे मूड में नजर आएँगे। आप अपने स्वास्थ्य के प्रति सुचारू होंगे, सोचेंगे कि मुझे अपने आप को और ज्यादा अच्छा बनाना है, अच्छी पर्सनैलिटी बनानी है। तो यहाँ पर आपका प्रयास आपको सफलता भी देगा और आपके जीवन में चार चाँद भी लगाएगा। आप सफलता के साथ आगे बढ़ेंगे, परमात्मा की कृपा आप पर बनी रहेगी। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर व्यापार की, या आप जॉब में हैं तो यहाँ पर आपको कोई ऐसा प्रश्न मिल सकता है जो छल कपट करके आपसे धन उधार ले सकता है।
यहाँ पर आपको ऐसे शख्स से सावधान रहना होगा क्योंकि ये धन कहीं ना कहीं आपको दोबारा मिलने वाला नहीं है। प्रयास कीजिए उसको समझने का, जरूरत है तो दीजिए, गैर जरूरती है तो मत दीजिए, वरना आपको कल समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। व्यापार की स्थितियों की बात की जाए तो परिणाम बेहतर होने वाले हैं, परंतु द्वितीय भाव में आपका केतु है, तो जो भी कार्य करें सोच समझ कर करें, दूसरों की बातों में आकर कोई कदम न उठाएं, वरना आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है। अब दोस्तों बात की जाए परिवार की, तो परिवार के साथ आपका रिश्ता बड़ा अच्छा नजर आता है, आप मस्त रहने वाले हैं और खुशी खुशी ये हफ्ता आपका कैसे बीतेगा आपको पता भी नहीं चलेगा। परंतु इस हफ्ते में आप परिवार के साथ कुछ बाजार में शॉपिंग कर सकते हैं, कुछ गहने लेने का भी आप सोच सकते हैं, कपड़ों पर भी पैसा खर्च कर सकते हैं, क्योंकि इस हफ्ते में काफी आप अच्छा फील करने वाले हैं। अब बात की जाए विद्यार्थियों की, भाई विद्यार्थी जो स्कूल में जाने वाले हैं या कॉलेज में, यहाँ पर आपको अपने कपड़ों का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी मन मर्जी कपड़ों को पहनने वाली के ड्रेस नहीं पहन के जाते तो आपको डांट पड़ सकती है और आप थोड़े विचलित हो सकते हैं। तो पढ़ाई पर भी ध्यान देना होगा। बाकी ये हफ्ता आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा। जय गौ माता की, जय भारत माता की। बात की जाए उपाय की, हनुमान चालीसा का पाठ कीजिएगा और हनुमान जी की कृपा से आपके सभी काम होंगे। जय गौ माता की, जय भारत।